नमस्कार, आज के इस रोजगार मेले में जिन अभ्यार्थियों को सरकारी सेवा के नियूक्ति पत्र मिले हैं, उन सभी को बहुत बहुत बधाई आज आप सभी ने कड़े परिशम के बाद ये सफलता हासिल की है, आपका चैन लाखों और ब्यार्थियों के बीच से किया गया है इसलिए इस सफलता का आपके जीवन में बहुत बड़ा महत्म है आज चारों तरफ देश में गणेच उत्सव की धूम चल दही है इस पावन काल में आप सभी के नए जीवन का स्री गणेश हो रहा है भगवान गणेश सिद्धी के देवता है मेरी कामना है कि आपकी सेवाओं का संकल्प राश के लक्षों को सिद्धी तक ले जाएगा साथियों आज हमारा देश अईतिहासिक उप्लब्दियां और फैसलों का साक्षी बन रहा है कुछ दिन पहले ही नारी शक्ती बंदन अधिनियम नारी शक्ती बंदन अधिनियम के रूप में देश की आधी आबादी को बहुत बड़ी ताकत मिली है तीस वर्सों से महिला आरक्षन का जो विशय लंबित था वो अब रिकॉर्ड वोटों के साथ दोनों सदनों से पास हुआ है आप कल्पना कीजिए कि कितनी बड़ी उपलब्दी है ये मांग तब से हो रही थी जब आप लोगों में से ज़्यादा तर लोगों का जन्म भी नहीं हुआ होगा इन देश की नई संसद के पहले सत्र में हुआ है एक तरह से नई संसद में देश के नए भविश्च की शुरुवात हुई है साथियों आज इस रोजगार मेले में भी हमारी बेटियों को बड़ी संख्या में नियूक्ति पत्र मिले है आज भारत की बेटियां स्पेश से स्पॉर्ट तक अनेक नए किर्तिमान बना रही है मुझे नारी शक्ति की सफलता पर बहुत बहुत गवरव होता है सरकार की नीती भी यही है कि नारी शक्ति के लिए नए नए द्वार खोल दे जाए हमारी बेटियां अब देश के ससस्त्र बलों में कमिशन लेकर राष्ट सिवा के राष्टे पर आगे बढ़ रही है हम सभी का अनुभव है कि नारी शक्ति ने हमेशा नए उर्जा के साथ हर छेत्र में बढ़लाव किया है हमारी आधी आबादी के लिए सरकार का सूसासन और बहतर हो इसके लिए आपको नए आइडियाज पर काम करना चाहिए साथियों आज 21 सदी की भारत की आकांख्षा है बहुत उच्ची है हमारे समाज की सरकार से अपेशा है बहुत ज्यादा है आप खुद देख रहे हैं कि नया भारत आज क्या कमाल कर रहा है यह वो भारत है जिसने कुछ दिनों पहले चंद्रमा पर अपना तिरंगा लहराया है इस नए भारत के सपने बहुत उचे हैं देश ने 2047 तक विक्सिद भारत बनने का संकल पलिया है अगले कुछ वर्षों में हम तीसरी सबसे बड़ी एकॉड़ोमी बनने वाले हैं आज जब देश में इतना कुछ हो रहा है तो उसमें हर सरकारी कर्मचारी की भूमी का बहुत जादा बढ़ने वाली है आपको हमेशा सिटीजन फर्स की भावना से काम करना है आप तो एक एस्टी जनरेशन का हिस्सा हैं जो टेक्नॉलोजी के साथ बड़ी हुई है जो गैजेट्स आपके पैरेंट्स मुश्किल से ऑपरेट कर पाते हैं आपने खिलोनों की तरह उनका इस्तवाल किया है टेक्नॉलोजी से इस सहस्ता को अब आपको अपने कारिक्षत्र में इस्तवाल करना है हमें सोचना होगा कि हम गवननस में भी टेक्नॉलोजी की मदद से कैसा नया सुधार कर सकते हैं आपको देखना होगा कि अपने अपने क्षेत्रों में आप कैसे टेक्नॉलोजी के जर्ये एफिशन्ची को और इंप्रूव कर सकते हैं साथियों टेक्नॉलोजी कल ट्रांस्फोर्मेशन से गवननस कैसे आसान होती हैं आपने बीते नव सानों में देखा है पहले रेल की टिकेट लेने के लिए बूकिंग काउंटर्स पर लाइन लगती थी टेक्नॉलोजी ने ये मुश्किल आसान कर दी आधार कार्ड डिजिटल लॉकर और ए के वाई सी डॉक्यमेंटेशन की कॉंप्लेक्सिटी खतम कर दी गैस सिलिंडर की बूकिंग से लेकर इलेक्ट्रिसिटी बील के पेमेंट तक अब सब एप पर होने लगा है डी बी टी के जरिये सरकारी योजनाओं का पैसा सी धे लोगों के एकाउंट में पहुँच रहा है डी जी यात्रा से हमारा आना जाना आसान हुआ है यानि टेक्नॉलोजी से करप्शन घटा है क्रेडिबिलिटी बढ़ी है कॉंप्लेक्सिटी घटी है कमफट बढ़ा है आपको इस दिशा में और ज्यादा से ज्यादा काम करना है गरीबों की हर जरुरत हमारी पॉलिसिस ने बड़े से बड़ा लक्ष हासिल करने का रास्ता तैयार किया है हमारी नीतिया नए माइंडसेट कॉंस्टन मॉनिटरिंग मिशन मोड इंप्लिमेंटेशन और मास पार्टिशिपेशन पर अधारित है नव वर्षों में सरकार ने मिशन मोड पर नीतियों को लागू किया है चाहे स्वच्च भारत हो या जल जीवन मिशन इन सभी योजनाओं में हंड्रेट परसंट सेचुरेशन के लक्ष पर काम किया जा रहा है सरकार के हर स्तर पर स्किम्स की मोनिटरिंग हो रही है खुद मैं भी प्रगती प्लेटफॉर्म के ध्वारा प्रोजेक्स की प्रोग्रेस पर नजर रखता हूँ इन प्रयासों के बीच केंद्र सरकार की योजनाओं को जमीन पर उतार लेकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी आप सभी नवन्यूक्त सरकारी कर्मचारियों पर है जब आप जैसे लाखों युवां सरकारी सेवाओं से जुड़ते हैं तो नीतियों को लागू करने की स्पीड और स्केल भी बढ़ जाता है इससे सरकार के बहार भी रोजगार क्या उसर तयार होते हैं साथ साथ काम काज की नई व्यवस्था भी बनती हैं साथियों वैश्वीक अर्थिववस्थाओं में मुश्किलों के बीच आज भारत की GDP तेजी से बढ़ रही हैं हमारे प्रोडक्शन और एक्सपोर्ट दोनों में बड़ी बुरुद्धी हुई है देश आज अपने आधुनिक इंफ्रास्रेक्टर पर जीतना निवेश कर रहा है वो पहले कभी नहीं किया गया आज देश में नए नए सेक्टर्स का विस्तार हो रहा है आज दिन्योबल एनर्जी और्गेनिक फार्मिंग डिफेंस और परेटन समेथ कई सक्टरों में अभूत्परवत तेजी दिख रही है मोबाइल फोन से एरक्राप केरियर तक कोरोना वैक्सिन से फाइटर जेड्स तक भारत के आतमंदिर भरा भ्यान के ताकत सब के सामने है ऐसा माना जा रहा है कि दो हजार पचीस तक अकेले भारत की स्पेस एकोनमी ही साथ हजार करोड से बड़ी हो जाएगी यानि आज देश के युवाओं के लिए लगातार नए नए अवसर बन रहे हैं रोजगार की नई संभावनाय बन रही है साथियों आज आदी के अमरित काल में अगले पचीस साल जितने एहम है उतना ही आपका अगले पचीस साल का केरियर अहम है आपको टीम वर्क को सर्वोच प्रात्मिक्ता देनी है आपने देखा है इसी महिने इस देश में जी ट्वेंटी बैठकों का सफल आयोजन पुरा हुआ है दिल्ली समेट देश के साथ सहरों में दो सो से जादा बैठके आयोजित की गई इस दोरान विदेशी महमानों ने हमारे देश की विविद्रता के रंग देखे जी ट्वेंटी हमारी परंपरा संकल्प और आतित्य भावना का आयोजन बना जी ट्वेंटी समिट की सफलता भी पब्लीक और प्राइबेट सेक्टर के अलग-अलग विभागों की सफलता है सभी ने इस आयोजन के लिए एक टीम के रुप में काम किया मुझे खुशी है कि आज आप भी सरकारी कमचारियों की टीम इंडिया का हिस्सा बनने जा रहे हैं साथियों आप सभी को देश की विकास यात्रा में सरकार के साथ सीधे जुड़कर काम करने का आउसर मिला है मेरा आप से आगरह है यात्रा में आप सीखते रहने के मिले आदत को बनाए रखिए ओनलाइन लर्निंग पॉर्टल आई गौड कर्मियोगी के द्वारा आप अपनी पसंद के कोर्सिस से जुड़ सकते हैं मैं चाहता हूँ कि आप सभी इस विधा का लाब उठाए एक बार फिर मैं आप सब को बहुत बहुत बधाई देता हूँ भारत के संक्रप को सिद्धी तक लाने के लिए आप सभी को मेरी धेर सारी सुब कामनाए आपके परिवार जनों को भी अनेक अनेक शुब कामना हैं, बहुत-बहुत बधाई है, आप स्वयम भी प्रगति करें, और आप इन पटीज साल जो आपके भी हैं और देश के भी हैं, ऐसा rare combination बहुत कम मिलता है, आपको मिला है, आईए सात्यों, संकल्प लेकर के चल पड़े, देश के लिए जी कर दिखाएं, देश के लिए कुछ कर के दिखाएं, बहुत-बहुत सुब कामना हैं, बहुत-बहुत धन्यवाद